आज की यह वीडियो बीए बीएससी बीकॉम के 4th semester वाले स्टूडेंट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिनका अनिवार्य प्रश्न पत्र यानी Co-Curricular सब्जेक्ट की परीक्षा होने वाली है, जिसका नाम है physical education and yoga। ये Co-Curricular सब्जेक्ट है। इसका पेपर आपको मतलब Co-Curricular सब्जेक्ट जो होता है, इसका पेपर आपको हर सेमेस्टर में देना पड़ता है, बस क्वेश्चन पेपर का नाम चेंज होता है बस, ठीक है। और इसका जो पेपर एमसीक्यू बेस पे होता है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं, आप सभी को मालूम ही होगा, हर सेमेस्टर में आप देते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। और ये model paper मैं आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ ताकि आपको पता चल सके कि भैया जो 4th semester Co-Curricular सब्जेक्ट का जो model paper आएगा, क्वेश्चन पेपर आपको मिलेगा परीक्षा में, वो किस प्रकार का होगा। तो पहला पेज आपको इसी प्रकार को देखने को मिलेगा जब आप परीक्षा देने जाएंगे तो सबसे पहला आपको पेपर ऐसे ही मिलेगा, मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर आपको रोल नंबर फिल करना होगा, उसके बाद ओ एम आर सीट, यहाँ पर जो आपको एक शीट दी जाएगी उसमें एक नंबर लिखा होगा, वही नंबर आपको इसमें फिल करना होगा यहाँ पर, ठीक है। और जो बुकलेट नंबर है ये आर है। और सभी क्वेश्चन लगभग लगभग, अ, देखिए कई सारे बुकलेट होते हैं आर एस क्यू जेड, ठीक है, लेकिन जो क्वेश्चन होते हैं वो एक ही होते हैं, कोई क्वेश्चन आगे कर देते, कोई पीछे कर देते, तो कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। और 100 नंबर का पूर्णांक है, समय आपको 2 घंटे मिलते हैं, ठीक है। तो चलिए आते हैं मेन मुद्दे पे। और साथ साथ मैं आपको एक बहुत ज़बरदस्त ट्रिक भी बताने वाला हूँ। आप लोग अगर कम तैयारी किए हैं physical education and yoga की, तो आप कम तैयारी करके भी आप अच्छे काफ़ी नंबर कैसे लेकर आ सकते हैं, वो बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक है, 100% वर्किंग ट्रिक है, वो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। लेकिन पहले क्वेश्चन समझ लेते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन है कि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी खेल शुरू हुए, मतलब कि एक खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी, ए, खेल जो है वो शुरू हुए किस सन से? ब-, लोग खेलते हैं खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी एक खेल है, तो एक खेल की शुरुआत कब हुई थी? बहुत सारे लोगों के अलग-अलग मतभेद हैं, बहुत लोगों ने अलग-अलग माना है। फिलहाल जहां तक मुझे पुष्टि हुई है इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नंबर, ठीक है, 2018 में, ठीक है। अगला प्रश्न है कि प्रथम खेलो इंडिया यूथ खेल कब शुरू हुए, मतलब कि यहाँ पर बताया गया क्वेश्चन सुनिए, देखिए यहाँ लिखा कि प्र-, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी खेल शुरू कब हुआ, ठीक है, तो ये हुआ था उन्नीस दो हज़ार अट्ठारह में, ठीक है। और खेला कब गया, ठीक है, ये क्वेश्चन कह रहा प्रथम खेलो इंडिया यूथ खेला कब आ, गया या फिर खेल कब शुरू हुए, तो ये हुआ था 2019 में, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा डी नंबर, ध्यान रखेंगे, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आ सकता है परीक्षा में, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि शारीरिक शिक्षा को राष्ट्रीय स्तर पर विकसित करने का दायित्व किसका है? तो इसमें बहुत सारे लोगों के अलग-अलग कन्फ्यूजन है, लेकिन मुझे जहाँ तक जानकारी है इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा सेंट्रल, अ, गवर्नमेंट, यानी कि, अ, केंद्र सरकार, ठीक है। क्योंकि आप सभी को मालूम होगा कि शारीरिक शिक्षा को राष्ट्रीय स्तर पर विकसित करने का जो उत्तरदायित्व है वो सर, केंद्र सरकार, क्योंकि मुखिया तो केंद्र सरकार है और यहाँ पर राष्ट्रीय की बात कर रहा है यानी कि नेशनल की, तो यहाँ पर केंद्र सरकार होगा, ठीक है। कहीं कहीं पर बहुत सारे स्टूडेंट राज्य सरकार सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, लेकिन कंफ्यूज मत होइएगा आप लोग, ठीक है। जहाँ तक मुझे जानकारी है यही सही होगा, लेकिन बहुत सारे कंफ्यूज बहुत लोग राज्य भी बता रहे हैं, ठीक है, राज्य सरकार भी।
अगला क्वेश्चन है कि एशियाई खेलों का पितामह किसे कहा जाता है, कौन से विद्वान का, विद्वान को, ठीक है। तो एशियाई खेलों का जो पितामह है, ये पूरा का पूरा model paper है पिछले वर्ष 2023 का, वही मैं आपको सॉल्व करा रहा हूँ। इसी में से काफ़ी सारे क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आएंगे, ठीक है। ये सब क्वेश्चन कहीं पे लाए नहीं गए, पिछले वर्ष पूछे गए हैं, ठीक है। और जिस यूनिवर्सिटी में पूछे गए हैं उसी में आपकी परीक्षा होने वाली है, ठीक है। तो आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल है ये वीडियो, ठीक है। देखेंगे कंप्लीट, ये क्वेश्चन पूछा गया था पिछले साल, ठीक है, वही है। और ये model paper पूरा, ठीक है। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, अ, बी, ठीक है, जी, ठीक है, G D Sondhi, G D Sondhi Asia खेलों के पितामह। अगला है कि एरोबिक्स के प्रकार बताइए, ठीक है। तो एलो एरोबिक्स जो है दो प्रकार के होते हैं, पहला है डांस एरोबिक्स, दूसरा है कार्डिया एरोबिक्स। इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा सी नंबर, दो नंबर सही जवाब होगा, मतलब कि सी, उपरोक्त में से दोनों, यही वाला सही जवाब होगा क्योंकि ये दोनों हैं, ठीक है, इसलिए सही जवाब ये होगा। अगला है कि खेल दिवस कब मनाया जाता है, आप सभी अच्छे से परिचित होंगे इस प्रश्न से। तो खेल दिवस जो है आप सभी को मालूम है तो ज़रूर बताएं। खेल दिवस जो है वो 19 अगस्त को मनाया जाता है, बहुत ही कॉमन प्रश्न है और हर बार पूछा जा चुका है और आपको जानना भी चाहिए, 100% इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि फिट इंडिया मूवमेंट की शुरुआत कब हुई थी? तो फिट इंडिया मूवमेंट की जो शुरुआत हुई थी, बहुत सारे लोगों के अलग-अलग मतभेद है, लेकिन जो ज़्यादा पुष्टि हुई है फिट इंडिया मूवमेंट की जो शुरुआत है वो उन-, 29 अगस्त 2019 को हुई थी। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। कई बार रिपीटेड है और आए ना आया परीक्षा में आपको ऐसे भी जानना भी चाहिए, ठीक है। ओके, अगला प्रश्न है कि school games federation of India की स्थापना कब हुई? तो school games federation of India की जो स्थापना है सन, ध्यान रखेंगे, 1954 में हुई है। सही जवाब इसका हो जाएगा डी नंबर, ध्यान रखेंगे, काफ़ी बार पूछने जाने वाला क्वेश्चन, कई बार परीक्षा मतलब कि कई बार आ चुका है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि Lakshmibai national college of physical education की स्थापना कहाँ हुई और किस सन में हुई, ये आपको बताना है। तो ध्यान रखेंगे Lakshmibai national college of physical education की जो स्थापना है वो हुई है ग्वालियर में। कहाँ हुई है? ग्वालियर में, वो भी किस सन में? 1957 में, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है। अगला है कि मेजर ध्यान चंद किस खेल से संबंधित है? तो मेजर ध्यान चंद्र, अ, चंद जो खेल, जिस खेल से संबंधित है उसका नाम है, आपको बताना है, ये आप संबंधित है किससे, कमेंट सेक्शन में बताइए। हॉकी से संबंधित है। सही जवाब इसका हो जाएगा ए नंबर, प्रमुख प्रश्न है, ध्यान रखेंगे, कई बार रिपीटेड है, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है कि किस विश्वविद्यालय को माका ट्रॉफी के आधार पर स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी ऑफ इंडिया कहा जाता है, ठीक है। तो उस यूनिवर्सिटी का नाम बताना है और बहुत ही प्रमुख प्रश्न है एग्जाम के लिए, ध्यान रखेंगे। सही जवाब इसका हो जाएगा गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी, या फिर यहाँ पर लिखा गुरु नानक देव विश्वविद्यालय, फिर यूनिवर्सिटी वही है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। सही जवाब सी होगा, अगला है कि किस काल में योगा का जन्म हुआ। जो आज आप लोग योगा का ट्रेंड चल गया है, पिछले पाँच छः सालों में लोग योगा करते हैं, जिनका <laughs> योगा क्या है, आपकी बीमारियों को दूर करता है और योगा बहुत ही आपके हेल्थ में लाभदायक है। अगर आप पर डे योगा करते हैं तो आपको बहुत सारी बीमारियों से छुटकारा मिल जाएगा, ठीक है, और आप पूरा दिन हेल्थी फील करेंगे, आप लोग परफेक्ट फील करेंगे। तो किस काल में योगा का जन्म हुआ है इन ऑप्शनों में से, वो वैदिक काल में योगा का जन्म हुआ है। सही जवाब इसका हो जाएगा, यानी कि शुरुआत वैदिक काल से हुई है, बी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि कुंजरू कमेटी का स्थापना कब हुई है? तो कुंजरू कमेटी जो है इसकी स्थापना है वो हुई है उन्नीस सौ उनसठ में। सही जवाब इसका ए नंबर हो जाएगा, ठीक है। और वीडियो को पूरा देखते रहिएगा, एक भी पॉइंट मिस मत करिएगा, क्योंकि ये सब क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। और साथ साथ मैं आपको ये भी बता दे रहा हूँ, ये पूरे हंड्रेड क्वेश्चन के पेपर आएंगे और ये पूरे पूरे हंड्रेड क्वेश्चन मैं आपको आंसर सहित देने वाला हूँ। यहाँ पर क्वेश्चन है लेकिन उसका उत्तर नहीं है, लेकिन मैंने उत्तर आपको आपके लिए तैयार कर लिया। उत्तर आपको मिल जाएगा अगर आप लोग चाहेंगे तब, लेकिन उसके लिए आपको सबसे पहले वीडियो पूरा देखना होगा, ठीक है, तभी मिलेगी पीडीएफ भैया। कम से कम जान तो लीजिए कौन कौन से प्रश्न आएंगे, किस प्रकार के आएंगे, कौन कौन से क्वेश्चन बार बार पूछे जा रहे हैं, उनको तो ध्यान दीजिए। और अगला प्रश्न है कि एनएसएस का पूरा नाम बताइए। ये महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए, ना नोट कर लीजिए। तो एनएसएस का पूरा नाम यानी कि full name of NSS का नाम है नेशनल सर्विस स्कीम। सही जवाब हो जाएगा डी नंबर, ठीक है। और नेक्स्ट प्रश्न है कि एनसीसी का पूरा नाम बताइए। तो एनसीसी का पूरा नाम कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइए, अगर आपको मालूम तो बेशक बताएं। एनसीसी का पूरा नाम बताइए कमेंट में। इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा option number A, national cadet corps, ठीक है, ये होता है एनसीसी का पूरा नाम, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है एग्जाम के लिए। अगला प्रश्न भैया प्रस्तुत है कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ओलंपिक जो खेल होते हैं इसका अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्य जो आलय है, मतलब कि मुख्य जगह जो है वो कहाँ पर है इसका, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे स्विट्जरलैंड देश में इसका मुख्यालय है। सी नंबर सही जवाब होगा। काफ़ी ज़्यादा आपकी परीक्षा के लिए हेल्पफुल साबित होने वाला है प्रश्न, नोट कर लीजिए। अगला है कि U N I C E F यानी कि यूनिसेफ का पूरा नाम बताना है। ये जो आपको दिख रहा है ये इसका पूरा नाम बताना, फुल नेम। तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, कौन सा इसमें फुल नेम है इसका ये आपको बताना है। तो चलिए कमेंट सेक्शन में बताना शुरू करिए, आप लोग अपनी अपनी राय ज़रूर दीजिएगा ताकि आपको थोड़ा एक्सपीरियंस और थोड़ा नॉलेज आपका बढ़ता रहे, ठीक है। चलिए सही जवाब फिलहाल इसका मैं आपको बता दे रहा हूँ, समय ज़्यादा वेस्ट ना हो आपका, इसलिए हम आपको ऑप्शन नहीं पढ़ते हैं, सिर्फ मेन क्वेश्चन का उत्तर बता देते हैं ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। तो फिलहाल इसका सही जवाब जो हो जाएगा option number D, United Nations International Children Emergency Fund, ये ही होगा U N I C E F का पूरा नाम यानी कि फुल फॉर्म फुल फॉर्म, ठीक है, United Nation International Children Emergency Fund. सही उत्तर डी होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि सहनशीलता को प्रभावित, ठीक है, करने वाला कारक कौन सा है इन ऑप्शन में से? तो सहनशीलता को प्रभावित करने वाला कारक बताना है इनमें से। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, सहनशीलता को प्रभावित करने वाले कारक हैं वायुजीवी क्षमता और आवासीय क्षमता, मानसिक क्षमता, इसलिए सही जवाब डी हो जाएगा, उपर्युक्त में से सभी। अगला है कि प्रथम एशियाई खेलों का आयोजन कहाँ हुआ था? तो प्रथम सबसे पहले एशियाई जो खेल थे उनका जो शुरुआत है या फिर आप लोग कह सकते हैं कि आयोजन है वो कहाँ पे हुआ था? दिल्ली, मद्रास, लखनऊ, मुंबई, कहाँ पर हुआ था? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ध्यान रखेंगे एक मिनट, हाँ सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कहाँ से हुआ था? दिल्ली में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य क्या है, यानी कि फिजिकल एजुकेशन के उद्देश्य क्या है? तो फिजिकल एजुकेशन का मतलब ये होता है कि आपकी तंत्रिका पेशियाँ का विकास होगा और संज्ञानात्मक, ठीक है, विकास होगा, सामाजिक विकास होगा, इसलिए सही जवाब इसका डी हो जाएगा। उपरोक्त में से सभी ध्यान रखेंगे, इन ऑप्शनों में से सही जवाब जो हो जाएगा डी हो जाएगा, क्योंकि ये सही सब हैं, ठीक है, और ये सभी शिक्षा यानी शारीरिक शिक्षा के उद्देश्य हैं। अगला है कि स्वास्थ्य का विकास करने वाला कारक कौन सा है? तो स्वास्थ्य का विकास करने वाला जो कारक है इन ऑप्शन में से ध्यान रखेंगे, आपको बताना कमेंट में। तो स्वास्थ्य का विकास करने वाला जो कारक है वो है निराशा एवं तनाव, ठीक है। और एक मिनट, तो आपका जो स्वास्थ्य का जो विकास है ना तो निराशा करता है, ना तो तनाव करता है, ना तो क्रोध करता है, ना भय करता है, ना घृणा करता है, ना लालसा करता है। तो स्वास्थ्य का विकास करने वाला जो कारक है इनमें से कोई नहीं है, इसलिए सही जवाब डी हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि आई ओ सी का फुल फॉर्म बताना है, तो आई, ठीक है, आई ओ सी का फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है, तो आई ओ सी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। सही जवाब इसका हो जाएगा सी नंबर, ध्यान रखेंगे, international Olympic committee O sorry I O C का फुल फॉर्म फुल फॉर्म होता है, ध्यान रखेंगे। अगला है कि प्रथम आधुनिक ओलंपिक खेल आयोजित हुआ था किस सन में? तो प्रथम आधुनिक ओलंपिक जो खेल है, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है एग्जाम के लिए, इसका जो आयोजन है या फिर आयोजित जो हुआ था वो हुआ था छः, ठीक है, छः अप्रैल उन्नीस सौ छियासी को, छः अप्रैल सॉरी छः अप्रैल अट्ठारह सौ छियानबे को, छः अप्रैल अट्ठारह सौ छियानबे को हुआ था। सी नंबर सही जवाब होगा। अगला कि ओलंपिक खेल का आयोजन कितने दिन चलता है? तो ओलंपिक खेल का जो आयोजन है वो चलता है ज़्यादातर, ठीक है, मतलब कि सही जवाब इसका होगा सोलह दिन चलता है। ध्यान रखेंगे ओलंपिक खेल का जो आयोजन है वो सोलह दिन तक चलता है। बहुत ही प्रमुख प्रश्न है आपके लिए, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि ओलंपिक खेल का आवंटन किसे दिया जाता है? तो इसमें भी बहुत सारे कन्फ्यूजन है लोगों के, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे। फिलहाल इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो आपको बताना कमेंट सेक्शन में, सही जवाब आप लोग बताइए। इसका हो जाएगा दा, ठीक है, सिटी को, ठीक है। काफ़ी लोग अलग-अलग उत्तर सेलेक्ट करेंगे, काफ़ी लोग देश को करेंगे, ठीक है, लेकिन जहाँ तक मुझे जानकारी शहर को, क्योंकि शहर से इसकी शुरुआत होती है, ठीक है। ओके, अगला क्वेश्चन है कि ओलंपिक के झंडे में कितने छल्ले बने होते हैं? तो ध्यान से सुन लीजिएगा, ओलंपिक के झंडे में जो छल्ले बने होते हैं उनकी जो संख्या है वो पाँच है। सही जवाब सी होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि भारत के पहले ओलंपिक जिन्होंने दो व्यक्तिगत पदक जीते उनका क्या नाम है? तो ध्यान रखेंगे, भारत के पहले ओलंपियन जिन्होंने दो व्यक्तिगत पद, पदक जीते हैं यानी कि अवार्ड जीता है, उनका नाम है सुशील कुमार। सही जवाब होगा ए नंबर, ध्यान रखेंगे। अलग अलग लोगों के अनुसार अलग अलग इसके आंसर हो सकते हैं, लेकिन मैंने खूब रिसर्च किया तो मुझे मिला सुशील कुमार। आप देखेंगे तो कहीं कर्णम मल्लेश्वरी मिलेगा, ठीक है, और कहीं आपको मिलेगा अभिनव बिंद्रा, ठीक है, लेकिन ये नहीं सही है, सुशील कुमार सही है, सही जवाब, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि Netaji Subhash national institute of sports कहाँ स्थित है? तो Netaji Subhash national institute of sport जो स्थित है वो है पटियाला में। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि भैया शारीरिक शिक्षा के बारे में मिथ्या धारण है, तो शारीरिक शिक्षा के बारे में मिथ्या धारण कौन है? तो मिथ्या धारण जो है ये आपको बताना है कौन है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्रीड़ा स्थल तक सीमित होना, ठीक है, क्योंकि सिंपल सी बात है कि क्रीड़ा स्थल में होता क्या है, क्या होता है भाई, उसमें एक्सरसाइज हो जाती है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि I sorry SAI sports authority of India, SAI, ठीक है, इस तरह लिखा होता है एस ए आई, ठीक है, तो साई इसका फुल फॉर्म होता है स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष कौन थे? तो मैंने रिसर्च किया तो मैंने पाया कि इसके जो अध्यक्ष हैं, ठीक है, साई के, इसके अध्यक्ष का नाम है, मतलब कि नाम नहीं बताया गया, पद के नाम से जाना जाता है, इसके अध्यक्ष हैं प्रधानमंत्री, ठीक है, ओके, बी नंबर सही जवाब प्रधानमंत्री होता है स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया का अध्यक्ष। अगला है कि साइना नेहवाल संबंधित है किस चीज़ से? तो साइना नेहवाल आप सभी को मालूम है कि क्या खेलती हैं, बैडमिंटन खेलती हैं, ठीक है, सही जवाब सी हो जाएगा। अगला एक निम्न में से या फिर निम्न में कौन शारीरिक दक्षता का घटक नहीं है? तो इनमें से जो शारीरिक दक्षता का जो घटक नहीं है वो है, बताइए कमेंट सेक्शन में मालूम है, सहन शक्ति, मेरे जानकारी के अनुसार, ठीक है, यही नहीं है, बाकी सब सही है, ठीक है, घटक नहीं। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से आ, कौन से घटक शारीरिक दक्षता को प्रभावित करते हैं? तो निम्न में से दिए गए जितने भी यहाँ पर घटक है वो सभी शारीरिक दक्षता को प्रभावित करते हैं, इसलिए सही जवाब हो जाएगा उपर्युक्त में से सभी, डी नंबर। अगला प्रश्न है कि जीवन शैली का तात्पर्य क्या है? तो जीवन शैली का मतलब बताना है, फिर जीवन शैली का तात्पर्य। तो जीवन शैली का तात्पर्य होता है कि जीवन जीने का तरीका जिसमें व्यक्ति के जीवन के मूल्य व व्यवहार परिलक्षित हो, यही होता है जीवन शैली का मतलब। सही जवाब ये होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि शारीरिक और मानसिक स्वस्थता की स्थिति क्या कहलाती है? तो शारीरिक और मानसिक स्वस्थता की जो स्थिति है, जो कंडीशन है, वो कहलाती है शारीरिक दक्षता, कल्याण, स्वास्थ्य। उपयुक्त में से सभी कौन सा सही हो गया आपको बताना कमेंट सेक्शन में, ठीक है। चलिए बताइए, सही जवाब हो जाएगा उपयुक्त में से सभी, डी नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि शारीरिक शिक्षा है, तो शारीरिक शिक्षा क्या है ये आपको बताना है इन ऑप्शनों में से। तो आपकी जानकारी के बता दें, शारीरिक शिक्षा होती है वो होती है शारीरिक क्रियाओं द्वारा शिक्षा, समस्त शिक्षा प्रक्रिया या एक अहम हिस्सा, और सी है शरीर की भाषा द्वारा भावनाओं की अभिव्यक्ति। ये सभी शारीरिक शिक्षा हैं, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि ये सब आपके फिजिकल यानी कि बॉडी से जुड़े हुई हैं। सही जवाब डी होगा। अगला है कि शारीरिक शिक्षा का मुख्य लक्ष्य क्या है? तो जो शारीरिक शिक्षा है इसका जो मुख्य लक्ष्य होता है वो आपको बताना है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, अगर आपको मालूम है तो ज़रूर बताएं, ठीक है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा जो भी इंसान है, जो भी व्यक्ति है, उसका सर्वांगीण विकास हो, यानी कि सभी चीज़ों में उसका विकास हो, इम्प्रूवमेंट हो। अगला प्रश्न है कि आज भारत को गीता की नहीं बल्कि फुटबॉल की मैदान की ज़रूरत है, ये बात कौन से विद्वान ने या फिर कौन से हमारे देश के स्वतंत्रता संग्रामी ने कहा है, नेता ने कहा है? तो आज भारत को गीता यानी कि आजकल बच्चे गीता नहीं पढ़ते बल्कि फुटबॉल मैच खेलते हैं, ठीक है, ये बात कही है इन्होंने। तो वही कहा गया कि आज भारत को गीता की नहीं बल्कि फुटबॉल के मैदान की ज़रूरत है, ये जो बहुत बड़ी बात कह दी है, उनका नाम है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख हैं स्वामी विवेकानंद जी, ठीक है। ए नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे कौन सा सही जवाब होगा, ए नंबर होगा। अगला क्वेश्चन है कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है, ये बात कौन से विद्वान ने कही है? तो ये बात प्रमुख विद्वान, प्रमुख समाजशास्त्री, राजनीतिज्ञ अरस्तु ने कही है। सही जवाब इसका बी नंबर होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि थकान के विरुद्ध प्रतिरोध क्षमता को क्या कहते हैं? तो थकान के विरुद्ध प्रतिरोध क्षमता को जो कहा जाता है वो कहा जाता है सहनशीलता। मेरी जानकारी के अनुसार सी नंबर सही जवाब होगा। ओके, अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि किसको अर्जुन अवार्ड दिया जाता है? अर्जुन अवार्ड आपने, यानी कि अर्जुन का जो पुरस्कार है, आप लोगों ने देखा होगा, बहुत बड़े अभिनेताओं को, जो बहुत बड़े क्रिकेटर होते हैं हमारे देश के, जो बहुत सारे ऑफिसर होते हैं, उनको दिया जाता है। तो यही क्वेश्चन है कि किसको अर्जुन अवार्ड दिया जाता है इन ऑप्शनों में से? तो कह रहा है कि सिर्फ अध्यापकों को दिया जाता है, या फिर सिर्फ के जो क्रिकेट खेलते हैं उनको दिया जाता है, या फिर जो खेल की ट्रेनिंग यानी किसी भी आप लोग खेल खेल रहे हैं या फिर सीख रहे हैं तो उसका जो ट्रेनिंग देते हैं उसको मिलता है? नहीं, बिल्कुल अर्जुन पुरस्कार या फिर अर्जुन जो अवार्ड है वो उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों को दिया जाता है, जो अच्छा परफॉर्म करते हैं अपने फील्ड में उनको दिया जाता है। इसीलिए इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब अगला प्रश्न है कि राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड शुरू हुआ कब? तो राजीव गांधी खेल रत्न जो अवार्ड है, ध्यान रखेंगे काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न है। इसकी जो शुरुआत है अवार्ड की वो हुई थी उन्नीस सौ इक्यानवे में। सही जवाब इसका हो जाएगा सी नंबर, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि शारीरिक शिक्षा तथा मनोरंजन केंद्रीय बोर्ड की स्थापना कब हुई? तो शारीरिक शिक्षा तथा मनोरंजन केंद्रीय बोर्ड की जो स्थापना है ये किस सन में हुई, ये आपको बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उन्नीस सौ छप्पन में हुई है, डी नंबर सही जवाब। अगला है कि विद्यालयों में मनोरंजन के अंतर्गत क्या नहीं आता है? तो विद्यालयों में मनोरंजन के अंतर्गत इन ऑप्शनों में से जो नहीं आता है उसका नाम बताना है, ठीक है। तो वह प्रवेश परीक्षा। प्रवेश परीक्षा का मतलब होता है एंट्रेंस एग्जाम। यही नहीं क्योंकि खेलकूद भी मनोरंजन में आ जाता है, निबंध की प्रतियोगिता, सांस्कृतिक कार्यक्रम, ये सब आपके मनोरंजन के अंतर्गत आते हैं। प्रवेश परीक्षा आपके एजुकेशन से संबंधित है, इसलिए ये इसमें नहीं आती है मनोरंजन में, इसलिए जवाब सही होगा सी नंबर। अगला कि शारीरिक बल वाली मनोरंजन क्रिया क्या है? तो यानी कि जिसमें शरीर की जरूरत पड़ती है, बॉडी हिलता है, ठीक है, और दौड़ते हैं हम लोग, भागते हैं, शारीरिक बल लगता है, ठीक है, वो कौन सा मनोरंजन है? तो हालांकि बल तो सभी में लगता है, लेकिन जो ज़्यादा लगता है और दौड़ना पड़ता है, भागना पड़ता है, पसीना बहते हैं, तो वो उस खेल का नाम है हॉकी, ठीक है। इन ऑप्शन में हॉकी सही है क्योंकि हॉकी जो बाहर खेला जाता है और जितने भी और अन्य गेम हैं ये सब, ठीक है, घर के अंदर खेले जाने वाले हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि मनोरंजन के लक्ष्य एवं उद्देश्य बताइए। तो मनोरंजन के लक्ष्य एवं उद्देश्य के बारे में बताना आप लोगों को। तो मनोरंजन एवं लक्ष्य के उद्देश्य जो है वो है तनाव से मुक्ति। अगर आप मनोरंजन के लक्ष्य के उद्देश्य की बात करेंगे तो आपको तनाव से मुक्ति मिलेगी, प्रसन्नता एवं संतुष्टि प्राप्त होगी, अवकाश के समय सदुपयोग होगा। इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त में से सभी, ध्यान रखेंगे। अगला कि कौन सी सक्रिय मनोरंजन नहीं है? तो कौन सा सक्रिय मनोरंजन जो नहीं है वो है, ध्यान रखेंगे इन ऑप्शनों में से, वो है रेडियो सुनना आपका एक सक्रिय मनोरंजन के अंतर्गत नहीं आता है, बाकी सभी आते हैं, ठीक है। ये गलत सही, मतलब कि यही होगा सही जवाब, ये गलत है बस, ठीक है। अगला है कि निम्न में से कौन स्थूलता का कारण नहीं, स्थूलता का मतलब होता है मोटापा, ठीक है। तो इसमें से जो स्थूलता का जो कारण नहीं है, मतलब मोटापा का जो कारण नहीं है वो आपको बताना है। तो सही जवाब इसका आप लोग को मालूम तो ज़रूर बता दीजिएगा, ठीक है। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर, मुझे जानकारी है इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, अंतःस्रावी ग्रंथ, ठीक है। कौन सा? अंतःस्रावी ग्रंथ। अगला क्वेश्चन है कि बी एम आई क्या है? बी एम आई जो मशीन है ये किस चीज़ के लिए होती है? तो बी एम आई जो मशीन है, जहाँ तक मुझे जानकारी है, वो आपकी ऊंचाई मापने के लिए है और उसके वज़न को मापने के लिए है। सही जवाब हो जाएगा सी नंबर। अगला है कि बी एम आई निर्धारण करने का सूत्र कौन सा है? तो बी एम आई निर्धारित करने का जो सूत्र है वो है, ध्यान से सुन लीजिएगा, शरीर का भार केजी में, फिर शरीर की ऊंचाई मीटर में। सही जवाब भी होगा, ध्यान रखेंगे, यही है बी एम आई निर्धारण करने का सूत्र। अगला क्वेश्चन है कि स्थूलता यानी कि मोटापा प्रबंधन से पूर्व हमें जानना चाहिए किस चीज़ के बारे में, ठीक है। तो आपको जानना चाहिए बॉडी मास इंडेक्स के बारे में, कैलोरी निर्धारण के बारे में, इसलिए सही जवाब हो जाएगा सी नंबर, उपरोक्त में से दोनों। अगला कि एक सामान्य साठ किलो का पुरुष को प्रतिदिन कितने कैलोरी की आवश्यकता पड़ती है? तो इसके भी अलग-अलग विद्वानों के अनुसार, अलग-अलग कवि के अनुसार या फिर अलग-अलग जो हमारे राजनीतिज्ञ हैं उनके अनुसार अलग-अलग है। लेकिन जहाँ तक मुझे जानकारी है, एक सामान्य साठ किलो पुरुष की जो प्रतिदिन की कैलोरी की जो आवश्यकता है वो है, ठीक है, चौबीस सौ से पच्चीस सौ, ठीक है, चौबीस सौ से पच्चीस सौ। अगला है कि आपको दिन भर में कितनी कैलोरी चाहिए, तो ध्यान रखेंगे दिन भर में कैलोरी जो चाहिए वो बताना है। सही जवाब इसका हो जाएगा, बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है तो। सही जवाब हो जाएगा कि आप ध्यान से सुनेंगे, आपको दिन भर में कितनी कैलोरी की या फिर कितनी कैलोरी चाहिए, ये किस चीज़ पर निर्भर करता है भाई, भार यानी कि आपका जो एज है और प्लस हाइट है, आयु है, उम्र है, और प्लस जो आपका वेट है उस पर भी डिपेंड करता है, कार्य की प्रकृति पर भी डिपेंड करता है, लिंग पर भी डिपेंड करता है कि आप महिला हैं पुरुष हैं। इसलिए सही जवाब हो जाएगा उपरोक्त में से सभी, ठीक है, यही जवाब होगा उपरोक्त में से सभी, क्योंकि ये सभी निर्भर होते हैं। अगला कि स्थूलता कम करने हेतु उपयोगी आसन बताइए, यानी कि मोटापा करने का कोई उपाय बताइए, तो कौन सा है इन ऑप्शनों में से? तो मोटापा को आ, कम करने का जो ऑप्शन मतलब कि एक उपाय है इन ऑप्शनों में से वो है नौकासन करना और हलासन करना। ये दोनों आप लोग अगर आसन करेंगे योगा में तो आपको आराम मिलेगा। सी नंबर सही जवाब होगा। और भी बहुत सारे आसन हैं जो किए जाते हैं, ठीक है, लेकिन इस ऑप्शनों में से वही सही होगा। अगला है कि जीवन शैली को प्रभावित करने वाला कारक कौन है? तो जीवन शैली को प्रभावित करने वाले जो कारक हैं वो ठीक है, सकारात्मक एवं सहज व्यवहार भी है, भरपूर नींद एवं आराम भी है। इसलिए सही जवाब इसका डी नंबर होगा, उपयुक्त में से सभी ध्यान रखेंगे। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। योग शब्द की उत्पत्ति संस्कृत के वर्ड से, धातु से हुई है, जिसका नाम है युज, ठीक है। बी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि किन्हें योग का पितामह यानी कि फादर कहा जाता है, योग या फिर योगा का। तो योग यानी योगा का पितामह जो कहा जाता है वो महर्षि पतंजलि को कहा जाता है। पतंजलि को सही जवाब होगा, सी नंबर ध्यान रखेंगे। प्रमुख प्रश्न है, कई बार रिपीटेड भी है। अगला है कि स्वस्थ रहने के लिए प्रतिदिन लगभग कितने मिनट व्यायाम सभी को करना चाहिए, ठीक है। तो कम से कम आपको पर डे तीस मिनट ओरिजिन एक्सरसाइज विश्राम करना चाहिए, ठीक है, मतलब एक्सरसाइज और व्यायाम करना चाहिए तीस मिनट। अगला है कि सांस की प्रवृत्तियों पर नियंत्रित नियंत्रण करने वाला क्या कहलाता है? तो सांस की प्रवृत्तियों पर नियंत्रण करना क्या कहलाता है आपको बताना है। तो ये कहलाता है प्राणायाम। सही जवाब डी होगा, ध्यान रखेंगे। अगला कि योग सूत्र के रचयिता कौन है? तो योग सूत्र के जो रचयिता है उनका नाम बताना है। तो योग सूत्र के रचयिता बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है तो, ठीक है। एक मिनट, हाँ सही जवाब इसका है, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी महर्षि पतंजलि। पतंजलि ही योग सूत्र की रचना है, कार है, ठीक है। तो इसी तरह साठ क्वेश्चन है और ज़्यादा समय है नहीं, इसलिए इसको डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। बाकी सिक्सटी क्वेश्चन मैंने आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत किए और उसका मैंने डिस्कशन किया, आपको बताया। और इनके अलावा अन्य भी चालीस क्वेश्चन आगे हैं, प्रस्तुत हैं, उनको मैं आपको Telegram व्हाट्सएप पे डाल दूंगा, तो आप लोग वहाँ पे तैयारी कर लीजिएगा। और जिन जिन भी स्टूडेंट को ये पीडीएफ चाहिए विथ आंसर, वो कमेंट में बताएंगे। और प्लस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेली व्हाट्सअप का लिंक दिया गया, उस पर ज्वाइन होके व्हाट्सअप पे ज्वाइन होने के बाद आप हमें मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें model paper चाहिए physical education and yoga का, तो हम आपको तुरंत के तुरंत सेंड कर देंगे। बाकी आपके एग्जाम के लिए ऑल the best. कोई त्रुटि हो तो उसके लिए गलती के लिए हम क्षमा चाहते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।